नमस्कार दोस्तों, फिल्म जगत की Crazyupdates में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, शेर की दहाड़ और dhanush के स्वैग को कभी नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। dhanush इकलौते ऐसे सुपरस्टार है जिन्हें देखकर मानो ऐसा लगता है कि एक्टिंग तो इनके खून में ही बहती होगी, जो अपने हर कैरेक्टर को इतनी आसानी से करते हैं कि मानो ऐसा लगता है कि एक्टिंग करना काफ़ी आसान चीज़ होती है। लेकिन जब करने जाओ तब पता चलता है कि भाई साहब ये तो अपने बस की बात तो नहीं है, ये तो dhanush जैसे एक्टर ही कर सकते हैं। dhanush के एक्टिंग परफॉर्मेंस को देखकर मुझे नहीं लगता कि उन्होंने कभी ओवर एक्टिंग की होगी या फिर किसी सीन को परफॉर्म करने के लिए उन्होंने ज़्यादा टेक्स दिए होंगे या फिर कोई सीन उन्हें जमा नहीं होगा। उनकी की गई हर चीज़ इतनी नेचुरल लगती है, इतनी परफेक्ट लगती है, इतनी खूबसूरत लगती है कि मानो ऐसा लगता है कि इससे बेहतरीन कुछ और हो नहीं सकता। और कुछ वैसा ही जलवा हमने captain Miller के ट्रेलर में देखा है। सबसे पहले तो दोस्तों हम आपको यहाँ पर बताना चाहते हैं कि ये मूवी तीन पार्ट में रिलीज़ होने वाली है। अब इससे आप इस चीज़ का अंदाज़ा लगा सकते हो कि कितनी खतरनाक स्टोरी हमें देखने को मिलने वाली है इस मूवी के अंदर। अब तीन पार्ट मतलब सस्पेंस तो कूट कूट कर भरा होगा, इसमें कोई शक नहीं। और इस मूवी की स्टोरी भी कुछ इस प्रकार बनाई गई है कि आपको हर बार एक दो सीन के बाद बड़े बड़े झटके लगने वाले हैं और एंडिंग में एक ऐसा सस्पेंस हमें देखने को मिलेगा जिसे देखने के बाद सबसे पहले हमें ये लगेगा कि आखिर ऐसा हुआ कैसे और अगले पार्ट में हमें क्या बवाल चीज़ देखने को मिलने वाली है। इस बात को सोच सोच के हम पागल हो जाएंगे। वो बाहुबली केजीएफ में जिस तरीके का सस्पेंस हमें देखने को मिला था, कुछ उसी प्रकार का सस्पेंस हमें देखने को मिलेगा इस मूवी के अंदर। दोस्तों, ट्रेलर देखने के बाद एक चीज़ जो सबसे ज़्यादा पसंद आई है वो है ट्रेलर की गन शॉट वाली बीट। इतने ज़बरदस्त तरीके से ट्रेलर को एडिट किया गया है कि हर गन शॉट के साथ साथ सीन चेंज हो रहे थे और हर गन शॉट के साथ साथ हमें मूवी के खतरनाक विजुअल्स देखने को मिल रहे थे। वो देखकर कुछ अलग ही स्वैग वाली फीलिंग आ रही थी, जिसे देखकर एक बात तो पक्की हो गई है दोस्तों कि इस बार 2024 में पहला धमाका करेंगे dhanush, और वो भी ऐसा धमाका करेंगे कि बॉक्स ऑफिस पर सबकी फाड़ देंगे। जी हाँ दोस्तों, ये मूवी अभी कुछ ही दिनों के बाद संक्रांति के मौके पर यानी कि 22 जनवरी को रिलीज़ होने वाली है थिएटर्स के अंदर। अब दोस्तों, इस मूवी का एक ऐसा किस्सा मैं आपको बताना चाहूँगा जिसे सुनकर आप यकीन नहीं करोगे कि इस मूवी में हमें क्या देखने को मिलने वाला है। दोस्तों, अभी हाल ही में कई ऐसी खबरें सामने निकल कर आ रही थी और Captain Miller ये मूवी न्यूज़ में भी काफ़ी चर्चा का विषय बन गई थी, जहां पर सीबीएफसी यानी कि censor board of film certification ने इस मूवी के अंदर 14 ऐसे बदलाव करने के निर्देश दिए हैं और वो भी 14 बड़े-बड़े चेंजेस जिसमें कुछ सीन्स भी कट करने के लिए कहा गया है। यहाँ तक कि इस मूवी का जो क्लाइमैक्स वाला सीन है उसके 4 मिनट का पार्ट भी कट करने के लिए कहा गया है सेंसर बोर्ड द्वारा, क्योंकि इन सीन्स को काफ़ी ज़्यादा वायलेंट दिखाया गया है, काफ़ी ज़्यादा हिंसा इन सीन्स में दिखाने की कोशिश करी गई है, ऐसा सेंसर बोर्ड का मानना है। अब इससे हम इस चीज़ का अंदाज़ा लगा सकते हैं दोस्तों कि कितनी खतरनाक वायलेंस हमें इस मूवी में देखने को मिलने वाली है। और जो इस मूवी का ट्रेलर हमें दिखाया गया है उसे देखकर तो मानो ऐसा लग रहा है कि ये मूवी एक बवाल मूवी होने वाली है, जिसमें हमें एक्शन, ड्रामा, अच्छी स्टोरी के साथ साथ धनुष की ज़बरदस्त एक्टिंग देखने को मिलने वाली है थिएटर्स के अंदर। हालांकि इस मूवी का प्रमोशन उतना ज़्यादा अब तक नहीं किया गया है। अब जिस मूवी में धनुष हो उस मूवी को प्रमोशन की क्या ही ज़रूरत है, फैंस ही इतने ज़्यादा है कि इस मूवी को हिट तो होना ही है। अब देखना यह है कि इस साल संक्रांति के मौके पर यह मूवी आने वाली है थिएटर्स के अंदर और साउथ वालों के लिए ये फेस्टिवल काफ़ी महत्वपूर्ण माना जाता है। पोंगल इस नाम से मशहूर है ये फेस्टिवल साउथ के अंदर और कई फिल्म मेकर्स अपनी मूवी को इसी फेस्टिवल पर रिलीज़ करना चाहते हैं और वही कैप्टन मिलर जो कि सोलो रिलीज़ होने वाली है, यानी कि इस मूवी का क्लैश हमें किसी मूवी के साथ देखने को नहीं मिलने वाला है। अब किसी में इतनी हिम्मत कहा जो धनुष के साथ पंगा लेने को सोचेगा, धनुष अकेले ही सबको कच्चा चबा जाएंगे। वैसे आपको इस मूवी का कितना ज़्यादा इंतज़ार है हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।